परस्तन जिनों ने विदिन 12 डेज एक डिसीजन लिया, जिससे वहाँ के लोगों में इतना करेजमेंट आया कि उन लोगों को समझ में आया कि कोई हमारा देश इतना वीक नहीं है, हमारे देश के पास सारी तरीके की फैसिलिटीज नहीं, बढ़ हम यूज नहीं करते हैं, ले अगर आप किसी भी सरकार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आप उनको इंटेपेंडेंट बनाना शुरू करें, जिससे कि वो लोग अपनी लाइफ में सब्सक्राइब किया, उसमें इसमस्ट काया कि पहले साल में किसी भी व्यक्ति को चबननी नहीं दी जाएगी, तीन मह सब्सक्राइब करेंगे, तो यह इतना बड़ा जूट बोलके लोगों को क्या यह भर्मा पाएंगे? वो कुछ इतना बड़ा जूट सिर्फ यह है कि वो चुनाव जीच जाए, उसके बाद वो श्यांत बैठ जाएंगे, तब तक वो सिर्फ चाहते हैं कि जलती जादे से जादा लोगों को एग्रेसिव करें और वो उनको वोटें, उसके बाद वो फाइनली डिसीजन लेंगे कि शानत हो जाओ जितनी है, तब परसन वो इवन डॉंट नो वट इस NCC, वो किसी को क्या नोकरी दिलाएगा, वो किसी को क्या सपोर्ट करेंगा, इस तरीके बादी दावा करते हैं कि वो अलू से सोना बना सकते हैं, तो विच इस नॉट नॉट नी भड़ा, तो इस नॉट कि अगरी बात आप से पूशा है, क्या राहूल गांदी का जो ये दो बादे नो ने बड़े-बड़े किया, ये नाम याय दे रहे हैं, जिस पर आज कटाच किया मोदी ने क्या पहले अन्याय कर रही थी कोंगरस, तो क्या इस से लोग आज जो सोसल मीडिया का जमाना, क्योंकि जिसे साब से मैंने भी दो-दस सालों से सोशल मेडिया पांच सालों से में फॉलो कर रही हूं, मैं जानती हो कि आज कल के लोग बहुत एग्रेसिव हैं, बहुत वूच विचार रखते हैं, तो डेफिनेटली गवर्मेंट बीजेपी की ही आएगी, और यहां के जि